हेलो, जय हिंद आप सभी को भाई, मैं Vineet Tiwari faculty of CSAT आपका स्वागत करता हूं StudyIQ IAS Hindi में। एक बार कमेंट करके बता दीजिए, इज एवरीथिंग ओके, सब कुछ सही है, आवाज़ आ रही है? एक बार जल्दी से कमेंट करके बता दीजिए, फिर स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। और आज CODING DECODING के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हम लोग करेंगे। ओके, एक बार साउंड का कंफर्मेशन दे दीजिए, सब कुछ ठीक है? गुड आफ्टरनून सभी को। क्लियर सर, ओके। चलिए, तो अगर कोई डाउट्स वगैरह हुआ करे तो आप यहाँ पे मेल कर सकते हैं Vineet dot Tiwari at the rate study I Q dot com. कुछ भी पूछना हो, कुछ भी आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए, आप वहाँ पे मेल कर सकते हैं डायरेक्ट। अब यहाँ पे ये मेरा टेलीग्राम चैनल है Vineet Tiwari मैथ्स, इससे जुड़ जाइए। इस पे लिंक्स वगैरह और पीडीएफ्स वगैरह सारे कुछ अवेलेबल होते हैं यहाँ पे। ओके, तो फिलहाल हम लोग आज प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस करने वाले थे। लास्ट क्लास में दो तीन क्लासें में मैंने आप लोगों को कॉन्सेप्ट्स बताए थे, CODING DECODING का कॉन्सेप्ट क्या होता है और उसमें किस किस तरीके के अप्रोच लगाते हैं। कुछ मिसलेनियस अप्रोच भी हो सकते हैं। हम लोग प्रीवियस ईयर के जितने भी क्वेश्चंस होंगे UPSC में आए हुए और उसके बाद से स्टेट पीसीएस के भी कुछ मेजर क्वेश्चन जो अच्छे क्वेश्चंस होंगे उनको हम लोग रखेंगे, ठीक है, उनको सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। तो आज थोड़ी सी आ, मैं कह सकता हूँ थोड़ी स्पीड में क्लास होगी क्योंकि मैंने सब कुछ पढ़ा दिया है और बस आज प्रैक्टिस प्रैक्टिस है। तो आप लोगों का काम है ये क्वेश्चन देखेंगे और आप लोग उसका आंसर बताइएगा, कमेंट बॉक्स में बताते चलिएगा, मैं भी उसका सोल्यूशन बताऊंगा। और जहाँ एक्सप्लेनेशन की ज़रूरत होगी, कुछ नया देखने को मिलेगा तो वहाँ आराम से हम लोग एक्सप्लेन करेंगे और उसका कॉन्सेप्ट मैं आपको बताऊँगा, ठीक है। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं। ये क्वेश्चन हमने 2023 का था, लास्ट क्लास में हमने कर लिया था, ठीक है। ये भी क्वेश्चन मैंने, इसको मैंने थोड़ी देर के लिए स्किप कराया था, ये भी क्वेश्चन हो गया था। अब ये हमारा क्वेश्चन है 2021 का क्वेश्चन है और UPSC में आ चुका है क्वेश्चन, ये आप लोग देख सकते हैं इसे। ये कुछ ऐसा क्वेश्चन है कि एक कूट भाषा में मैथमेटिक्स को लिखा गया है L B S I D N Z U H D R, okay, तो लिखा जाता है, तो उसी कूट भाषा में केमिस्ट्री को क्या लिखा जाएगा। ओके, सिंपल क्वेश्चन है। अच्छा, मैंने आप लोगों को बताया था दो तीन बातें एक बार समझना जरूरी है। क्वेश्चन देखते ही किस तरीके का अप्रोच अप्लाई करना है वो बहुत ज़रूरी होता है। दिमाग में हमेशा 24 घंटे जब भी आप इसके क्वेश्चंस कर रहे होंगे दिमाग में ये चीज़ होनी ज़रूरी है। सीक्वेंस जो मैंने आपको लास्ट क्लास में डिस्कस किया था, जैसे मैंने बताया था कि क्वेश्चन देखते ही सबसे पहले आप देखोगे क्या ये पोजीशन कोडिंग का क्वेश्चन है। पोजीशन कोडिंग जो अल्फ़ाबेट ऊपर वही अल्फ़ाबेट नीचे, अगर नहीं होगा तो फिर उसके बाद से अपोजिट अल्फ़ाबेट सोचोगे कि अपोजिट अल्फ़ाबेट है क्या, नहीं होगा तब जाके हम लोग नंबरिंग करेंगे। तो फिलहाल हम देखेंगे यहाँ मैथमेटिक्स है तो मैं मैथमेटिक्स में एम आता है, यहाँ पे कहीं पे एम आया है, नहीं आया है, इसका मतलब ये पोजीशन कोडिंग का क्वेश्चन नहीं है। फिर उसके बाद से अब एम का अपोजिट होता है एन, तो एम का अपोजिट एन आ गया, ओके। फिर ए का जेड होता है, जेड यहाँ पे कहीं दिख नहीं रहा है, इसका मतलब अपोजिट अल्फ़ाबेट का भी नहीं है। अब नहीं है तो हमें कुछ ऑप्शन कुछ देखेंगे, तो अब देखो पूरा बार बार लिखने की जरूरत नहीं है, यहाँ भी नंबरिंग कर सकते हैं। देखो मैं यहीं पे नंबरिंग करता हूँ, ठीक है, थोड़ा सा ध्यान दोगे तो सब कुछ समझ में आएगा। इसका तेरह होता है, इसका एक होता है, इसका बीस होता है, थोड़ा छोटा छोटा है, चलो इसको लिख ही लेते हैं, ओके। वैसे लिखने की जरूरत नहीं है, आप कॉपी पेन अगर आराम से यहाँ पे यहाँ से भी ऐसे ऐसे कर सकते हैं, मैं उसको उसको भी उस तरीके से भी करूँगा मैं। देखो M A T H mathematics है, मैथे M A T H E M A T I C S mathematics है, इसको कोड किया गया है एल बी एस आई फिर डी फिर एन फिर जेड फिर उसके जेड है, जेड तो है इसका, जेड है, ओके। टी का होता है जी टी, जी नहीं दिख रहा है, चलो अपोजिट अल्फाबेट नहीं है, ओके। फिलहाल देखते हैं यू है, फिर एच होता है, डी होता है, फिर आर होता है, ओके। जेड इसमें दिख रहा था, ए का अपोजिट जेड है लेकिन टी का अपोजिट जी होता है, जी कहीं पे नहीं है, ओके। फिलहाल हम इसको नंबरिंग करते हैं, नंबरिंग करेंगे तो इसका होता है तेरह, इसका वन, इसका बीस, इसका आठ, इसका पाँच, इसका तेरह, इसका एक, बीस, नौ और तीन और ये उन्नीस हो गया, ठीक है। फिर ये बारह होता है, दो होता है, उन्नीस होता है, नौ होता है, चार होता है, चौदह होता है, छब्बीस होता है और इसका हमारा इक्कीस होता है, आठ होता है, चार होता है और ये अट्ठारह होता है। जिस स्पीड से मुझे याद है उसी स्पीड से आपको भी याद होना चाहिए, उस तरीके से आपको भी, अगर इतनी स्पीड, इतना पूरा का पूरा इसका नंबरिंग याद नहीं और इतनी स्पीड मेंटेन नहीं है तो फिर प्रॉब्लम होगी, ठीक है। फिलहाल देखो तेरह से बारह गया तो ये तेरह पे और बारह पे फोकस करो तो पहले का पहला डिजिट माइनस वन हो गया, फिर वन से टू गया, एक से दो तो प्लस का टू हो रहा है। फिर यहाँ से देखो बीस से उन्नीस गया तो अरे सॉरी प्लस का वन हो रहा है यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे बीस से उन्नीस गया तो ये प्लस माइनस का वन हो रहा है। अब आठ से नौ हुआ तो प्लस का वन हो रहा है, ठीक है। फिर यहाँ पे माइनस का वन हो रहा है, फिर प्लस का वन हो रहा है। तो आपको समझ में आ रहा होगा कि चल क्या रहा है, ये एक सीक्वेंस फॉलो हो रहा है, minus one plus one minus one plus one minus one plus one minus one plus one, इस तरीके का सीक्वेंस बन रहा है, ठीक है। यहाँ पे प्लस वन हो गया, यहाँ पे माइनस वन, यहाँ पे प्लस वन और यहाँ पे माइनस वन, इस तरीके से सीक्वेंस बन रहा है।
और बेहतरीन सीक्वेंस बनना है। तो इसके बिहाफ पे हमें केमिस्ट्री का आंसर देना है। तो केमिस्ट्री में सी का होता है पहले वाला से माइनस वन, तो सी से माइनस वन करेंगे तो माइनस का बी होगा, माइनस वन करेंगे, माइनस वन करेंगे तो ये हमारा बी हो गया, ठीक है। फिर एच से माइनस प्लस का वन करना है, एच से प्लस वन करेंगे तो एच का आठ होता है और प्लस वन करेंगे तो नौ हो गया, आई हो गया, ठीक है। फिर ई का पाँच होता है, माइनस वन करेंगे तो डी हो जाएगा, चार हो गया, ठीक है। फिर उसके बाद से प्लस का वन करेंगे, यहाँ पे देखो स्पेस नहीं था यहीं पे, अब थोड़ा टाइम बचाने की कोशिश करेंगे इस में सारे क्वेश्चंस में। अब यहाँ पे तेरह होता है, फिर देखो ये पहला minus one plus one minus one plus one, तो तेरह से एक प्लस वन चौदह होगा। जरा देखते हैं आंसर कोई मैच कर रहा है क्या। तो B I D N V I D N V I D N second part सही है हमारा। एक बार इसको चेक कर लेंगे क्योंकि हो सकता है टाइपिस्ट से कोई गलती हो। एक बार आगे भी मैं आंसर मैच कर लेता हूँ, वैसे मेरा आंसर आ चुका है, अगर एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से देखूँ तो आ गया, ठीक है, एन हो गया। फिर उसके बाद से यहाँ से प्लस वन हो, माइनस वन होगा, माइनस वन हो गया तो एच आ गया। फिर एस से प्लस वन होगा, टी हो गया, फिर टी से माइनस वन आ गया, एस आ गया, ठीक है, आर से प्लस वन एस आ गया और वाई से माइनस वन, ठीक है, सही है ये आंसर हमारा बी पार्ट सही है। तो हुआ क्या इसमें कि पहले का पहला ये फॉरवर्ड कोडिंग का क्वेश्चन था, पहले से पहले, दूसरे का दूसरा, तीसरे का तीसरे से, चौथे का चौथे से, पांचवे का पांचवे से, और हो रहा था minus one plus one minus one plus one minus one plus one minus one plus one, यही सीक्वेंस एक बन रहा है। तो उसी के बिहाफ पे अगर आपको इसमें दिक्कत आ रही है फिल्टर करने में तो आप एक काम करना, केमिस्ट्री की स्पेलिंग यहाँ लिख लेना, C H E M I S T R Y, chemistry का लिख लिया हमने स्पेलिंग, और उसके बाद से इसका नंबरिंग अगर कर दोगे मेरे भाई तो ये तीन होता है, आठ होता है, पाँच होता है, तेरह होता है, नौ होता है, उन्नीस होता है, बीस होता है, और ये अठारह होता है, पच्चीस होता है। अब यहाँ से माइनस वन करेंगे तो तीन में से माइनस वन बी हो गया, यहाँ से प्लस वन करेंगे तो आठ और एक नौ, नौ होता है आई के लिए। फिर यहाँ से माइनस वन करेंगे तो पाँच में से एक गया, चार, चार होता है डी के लिए। फिर यहाँ से प्लस वन करेंगे तो ये तेरह, तेरह और एक चौदह हो गया, चौदह होता है हमारा एन के लिए, ठीक है। और ये माइनस वन हो गया तो ये नौ और नौ में से एक गया, आठ, आठ होता है एच के लिए। ऐसे ही आगे बढ़ते चले जाएंगे, देख लेना यही आंसर आएगा, ठीक है, टाइम पास हो जाएगा। ओके, अगर आपको ऐसे नहीं डायरेक्ट सोच के नहीं पता पा रहे तो आप ऐसे भी, और देखो कुछ टाइम के बाद होता है ये लिखने की जरूरत नहीं है तो सोच के भी बता सकते हैं, एम का तेरह, एल का बारह, ए का वन, बी का टू, ऐसे ही करके सोच के भी आप थोड़ा सा आदत डालिए, रूटीन में लेके आएंगे तो बहुत सारे सोच के आंसर बता सकते हैं, ये लिखने की जरूरत नहीं होगी, टाइम बर्बाद नहीं होगा, ठीक है। थोड़ा सा देखो अगर कॉन्सेंट्रेशन बनाओ और नंबरिंग पे आपको कमांड होगा तो सोच के भी बता सकते हो। चलते हैं आगे, ये क्वेश्चन देखते हैं, ये UPSC 2020 का है। मैंने बोला ये ऐसा चैप्टर है कि इससे लगातार क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और बहुत मुश्किल से क्वेश्चन अभी तक तो नहीं आए, लेकिन हम मुश्किल के मुश्किल वाले भी क्वेश्चंस करेंगे प्रैक्टिस के थ्रू। अभी इसको प्रीवियस ईयर कर लेंगे, उसके बाद फिर से अपनी तरफ से मेरे मुझे जो लगेगा कि थोड़ा और हार्ड क्वेश्चन हो सकते हैं और क्या-क्या आगे आने वाले एग्जाम में पूछ सकता है UPSC या स्टेट पीसीएस में पूछे जा सकते हैं, वो सभी के सभी मैं आपसे डिस्कस करूंगा, ठीक है। फिलहाल इसमें देखते हैं, कह रहा है कि ए से जेड तक 26, 1 से 26 तक लिखा गया वैसे ही। अब यहाँ जी एच आई का देखा हमने, लिखा है कि जी है, एच है, आई है, ओके। इसके लिए कोड दे रखा है 15 और 78 ऐसा दिया है। फिर उसके बाद से हमारा D E F, D E F का दे रखा है हमारा 912। अच्छा, ऐसे क्वेश्चंस में पता है आपको इनकी नंबरिंग लिखनी होती है, नंबरिंग लिखो, हो सकता है उसका मल्टीपल लिखा हो, हो सकता है उनको जोड़ के कुछ मल्टीपल, मल्टीपल लिखा हो, हो सकता है इनका गुणा करके लिखा हो, बस यही तीन चार टाइप बनते हैं। जैसे अगर मैं इसकी नंबरिंग लिखना स्टार्ट करूं, मैं जी का 7 होता है, एच का 8 होता है और आई का 9 होता है। ये 4 हो गया, 5 हो गया और ये 6 हो गया, ठीक है। 4 हो गया, 5 हो गया, 6 हो गया। वॉइस प्रॉब्लम आ रही है क्या? एक बार कमेंट करके बताइएगा आप लोग, कुछ वॉइस प्रॉब्लम है क्या? किसी का बीच में कमेंट था कि वॉइस प्रॉब्लम का, ऐसा जल्दी से थोड़ा बता दीजिए, मैंने कमेंट पे ध्यान नहीं दिया, मैं क्वेश्चंस कराने लगा। एक बार जल्दी से बता दीजिए, अगर होगा तो मैं इसका रिजोल्यूशंस कराता हूँ मैं सॉल्व। क्लियर है सब कुछ? वॉइस कि बीच में रुकी हुई थी कुछ, थोड़ा सा मुझे बता दीजिए आप लोग। शुरू से ही सही चल रहा है सब कुछ? तो यार राधे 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 भाई, हाँ ऑल क्लियर, ओके ठीक है। चलिए, जिसको प्रॉब्लम हो रही है मेरे भाई, आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि आप एक बार रिफ्रेश करिए, सब कुछ सही हो जाएगा। ओके सब ठीक है, चलिए ओके सब ठीक है तो अच्छी बात है। और कोई डिस्टर्ब, कोई कमेंट आया है कि सर डिस्टर्ब कर रही हैं लोग, अनवांटेड एनार्किज्म। <laughs> देखो हमारा क्या जाएगा, थोड़ा सा डिस्टर्ब हो जाएगा, लेकिन ये अच्छी बात नहीं है। अगर इस इंटेंशन अगर आपका ऐसा है तो आप कैसे एक बढ़िया अधिकारी बनोगे, या सबसे बड़ी तो अधिकारी तो बाद में बनना है, सिलेक्शन ही कैसे लोगे अगर ऐसा इंटेंशन है तो। सीरियस क्लास में या मजाक करने लगे हैं आप लोग, या कुछ अगर गलत इंटेंशन से अगर ऐसा कुछ कमेंट करते हैं कि वॉइस नहीं आ रही है सर, क्लियर नहीं है, ये सब तो अच्छी बात नहीं है, ये एक अच्छे स्टूडेंट की निशानी नहीं है, ठीक है।
कहीं ना कहीं धोखा कर रहे हैं आप। देखो तो ये नंबरिंग है ना, नंबरिंग सात सात आठ नौ हो गया, चार पाँच छः हो गया। तो देखो इसमें दो तीन टाइप ही बनता है, मैं यहीं पे आपको क्लियर करा देता हूँ। एक तो बनता है कि यही जो नंबर है इसी का कुछ मल्टीपल करके लिख दिया गया। मल्टीपल मतलब जो नंबर है ना इसी में किसी या तो दो से मल्टीप्लाई करके लिख देगा, या तो तीन से, या तो चार से, या तो पाँच से, ऐसे करके लिख देगा, ठीक है। दूसरा टाइप ऐसा बन जाता है जैसे जी एच आई था, जी एच आई था, इसका था सात आठ और नौ था। तो कभी कभी ऐसा आता है क्वेश्चन कि इसमें कि सात को प्लस आठ को प्लस नौ को जोड़ देते हैं, जैसे सात आठ नौ को जोड़ेंगे चौबीस हो गया, तो यहाँ पे या तो चौबीस लिख देगा या तो चौबीस का कोई मल्टीपल लिख देगा। बात समझना मेरी, एक टाइप तो डायरेक्ट इसी का मल्टीपल था, फिर ये चार सौ छप्पन का ही मल्टीपल लिखा होगा या इसी का मल्टीपल, मल्टीपल मतलब किसी नंबर से गुणा करके डायरेक्ट लिख दिया गया होगा, बड़ा सिंपल ये टाइप होता है। या इसी में ऐसा भी हो सकता है कभी-कभी ये जो नंबरिंग इसकी होती है इनको जोड़ देता है, जोड़ के मान लो इसकी नंबरिंग जोड़ने के बाद चौबीस आया और चौबीस का कभी दो गुना कर देगा, तीन गुना कर देगा, चार गुना कर देगा और ऐसे करके लिख देगा, या तो हो सकता है चौबीस ही लिख दे, समझ पा रहे हैं आप। <coughs> अब इसी में एक टाइप ऐसा भी बनता है, तीन ही टाइप से ये हो सकता है। अब एक ऐसा भी बन जाता है इसमें कि जैसे इसमें था जी एच आई, ये था हमारा सात आठ नौ था, तो इनको गुणा कर देता है कभी-कभी, इनका गुणा कर देता है, गुणा कर दिया नौ गुणे आठ गुणे सात कर देता है और ये गुणा करके लिख देता है। तो ये आपको थोड़ा ध्यान रखना पड़ेगा। अब कब गुणा करके, अब इसको कैसे करें कि सर इसमें किसको अप्लाई करना है, तो देखो ये बड़ा नंबर था, तो सबसे पहले ये तो नंबरिंग जो लिखे हो ना इसी का मल्टीपल एक बार ढूंढ लो। मल्टीपल इन केस देखो इसका जस्ट डबल के पास का नंबर है, तो अगर इसको मैं डबल के पास का नंबर है, ये भी इसका जस्ट दो गुने के पास का नंबर है, तो एक बार दो से मल्टीप्लाई करके देख लो आप। जैसे ही हम दो से मल्टीप्लाई करेंगे इस पूरे को, तो सात सौ सात आठ नौ को अगर हम मल्टीप्लाई करेंगे, सात आठ नौ को अगर मैं दो से गुणा कर दूं मेरे भाई, तो सात आठ नौ को अगर दो से गुणा कर दूं तो पंद्रह अठहत्तर हो जाएगा। ये इसका देखो नौ गुणे नौ गुणे दो होता है। अब क्या बच्चों वाली बात, चलो करा देते हैं। नौ गुणे दो अठारह का आठ कैरी एक, आठ गुणे दो सोलह, एक सत्रह हो गया, फिर ये चौदह हो गया, तो ये चौदह और एक पंद्रह हो गया, ठीक है। तो ये टोटल आ गया, यही मतलब इसका डबल कर दिया गया। तो इसमें भी इस पूरे का डबल कर देंगे तो नौ सौ बारह आ रहा है। तो इसमें ये वाला टाइप सिंपल था कि डबल कर दिया गया है। तो सबसे पहले तो इसी को चेक कर लेंगे, अगर डबल ट्रिपल नहीं होगा, सबसे पहले एक अंदाजा लगाते हैं हम, समझ रहे हैं। ये था, ये जैसे सात सौ था, सात सौ का डबल, सात सौ का दो गुना, ये पंद्रह सौ है ना, तो सात सौ का डबल चौदह सौ होता है। ये देखो सात सौ है ना, ये एट नाइन को छोड़ दो, ऐसे अंदाजा लगाओ, ये सात है, डबल जीरो अगर मान लो तो सात सौ का डबल, तो दो से गुणा करके एक बार देख लो। अगर यही मान लो ये होता कि सत्रह के इक्कीस या बाईस सौ तेईस सौ के आसपास होता तो ये तीन गुना के आसपास का होता, तो तीन से मल्टीप्लाई करके एक बार देखते। नहीं होता तो फिर उसके बाद से मैं बता रहा हूँ, अगर बड़ा नंबर आ रहा है तो ये वाला टाइप फॉलो होगा, इन सब का मल्टीप्लाई कर दिया गया, सात गुणे आठ गुणे नौ ऐसा कुछ कर दिया गया होगा। अगर कुछ छोटा नंबर दो डिजिट का बनना होगा तो इनको जोड़ के और कुछ मल्टीप्लाई किया गया होगा। तो यही तीन टाइप होता है, ये भी हो जाता है जल्दीबाजी में। इसका हो गया गुणे दो कर देंगे तो यही नौ सौ बारह आ रहा होगा। तो हमसे पूछा गया मेरे भाई ए बी सी किसके बराबर है, तो फिलहाल ए बी सी का हम निकालेंगे। ए है, बी है और सी है, तो ए का वन होता है, बी का दो होता है, सी का तीन होता है, तो इसका सबका दो गुना कर देंगे तो हमारा आ जाएगा दो, चार और छः आ गया। दो चार छः, दो चार छः, दो चार छः, कौन सा डी पार्ट सही पार्ट है, सही आंसर है। देखो क्वेश्चन में टाइम लग जाता है कभी कभी, लेकिन मेरा मानना होता है कि सबको समझ में आए। कुछ लोगों को आता है, ऐसा भी कहते हैं कुछ लोग कि सर बहुत थोड़ा सा धीरे धीरे आप करा देते हैं कभी कभी। तो देखो धीरे धीरे कराने का मोटो नहीं, तो मेरा मानना है कि एक टाइप जो भी हो रहा है ना उसकी पूरी बातें बता दो। पता नहीं कब इतना लेंदी सिलेबस है, पता नहीं कब फिर दोबारा मुझे मौका मिलेगा और कब दोबारा मैं इसको सॉल्व कराऊंगा इस टाइप के कॉन्सेप्ट को। तो मेरा मानना होता है कि जब भी कोई भी किसी भी चैप्टर में नंबर सिस्टम हो यहाँ हो, एक आता है क्वेश्चन, तो उस टाइप का थोड़ा सा क्या क्या उसमें संभावनाएं बन सकती है वो मैं बताता हुआ चलता हूँ, इसलिए हो सकता है टाइम। कुछ लोगों को आदत होती है कि सर टू द पॉइंट बता दीजिए, बस इसमें जो बातें हैं बस इसी का बता दीजिए, बाकी आगे बढ़िए। लेकिन अगर इसमें थोड़ा चेंज करके आएगा, यही तो नहीं आएगा ना मेरे भाई, कुछ थोड़ा चेंज करके आएगा तो उसका भूत भविष्य सब बता दूं ना मैं, तो टाइम लगता है। तो थोड़ा सा इस मामले में तैयार होकर आइए, मेरा पढ़ाने का स्टाइल थोड़ा अलग है। ओके, देखो UPSC है, UPSC 2020 का क्वेश्चन है। अगर जल्दीबाजी में रहोगे तो फिर परेशान हमेशा रहोगे। ये 2020 का क्वेश्चन है, वैसे ये एनालॉगी कहा जाता है इस चैप्टर को, लेकिन ये है प्योर हमारा नंबर से इसका CODING DECODING का ही क्वेश्चन है। ओके, तो इसमें फिलहाल दे रखा है ए सी पी क्यू। ओके, फिर उसके बाद से दे रखा है बी ई एस यू दे रखा है, ठीक है। अब इसमें अगर मैं करूं, इसमें इसकी नंबरिंग करूं, एक तीन सोलह और सत्रह हो गया, फिर ये दो हो गया, पाँच हो गया, उन्नीस हो गया और ये इक्कीस हो गया, ठीक है। सबसे पहले मैंने चेक किया था सेम नंबर सेम नंबर नहीं है, ओके। फिर मैंने चेक किया था आ, इसका अपोजिट अल्फाबेट है क्या, तो ए का जेड होता है, जेड नहीं था, तब मैंने नंबरिंग किया है। ये सब मैं सोचते हुए किया हूँ, ये हर क्वेश्चन में सोचना है आपको। अब इसका जरा देखोगे, एक से अगर दो की तरफ जाएंगे तो ये प्लस का वन हो रहा है, एक में क्या दो, एक से दो लाना है तो ये एक में एक जोड़ना पड़ेगा ना, तो दो आएगा। अब तीन से पाँच जाना है तो तीन में क्या जोड़ना पड़ेगा, तो दो जोड़ना पड़ेगा, तीन प्लस दो पाँच होता है। फिर यहाँ पे आप करोगे तो तीन जोड़ना पड़ेगा, सोलह और तीन जोड़ना पड़ेगा तो उन्नीस आएगा। फिर ये सत्रह, सत्रह और प्लस का चार करेंगे तो सत्रह और चार इक्कीस होता है। इस तरीके से करके लिखा गया। तो वैसे ही एम एन जी आई, इतना लिखने की कोई ज़रूरत थी नहीं, लेकिन मैं लिख देता हूँ, चौदह सात और ये नौ हो गया, ठीक है। अब इसको अगर करेंगे मेरे भाई, ये प्लस का वन हो रहा है तो तेरह और एक चौदह, चौदह एन के लिए होता है। यहाँ पे प्लस का दो हो रहा है तो चौदह और दो सोलह, सोलह होता है पी के लिए। यहाँ पे प्लस का थ्री हो रहा है, सात और तीन दस हो गया, दस होता है हमारा जे के लिए।
फिर उसके बाद से नौ और प्लस का चार, नौ चार तेरह होता है, तेरह होता है एम के लिए। तो फिलहाल एन पी जे एम हमारा आंसर है, N P J M, N P J M हमारा ये डी पार्ट सही आंसर है, ठीक है। एन पी जे एम ये मेरा डी पार्ट है। आगे बढ़ते हैं, इसमें कुछ था नहीं एक्स्ट्रा बताने को। ओके, ये बड़ा स्पेशल क्वेश्चन है, ये 2019 में पूछा गया था और ये बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। दिमाग लगाओगे तो बड़ा सिंपल क्वेश्चन है, अगर फंस जाओगे तो फंस ही जाओगे। एक बार इस क्वेश्चन को पढ़ते हैं, पढ़िए आराम से। Okay, take your own time, proper समय लीजिए। कह रहा है इस क्वेश्चन में कि यदि बी के आगे, बी से आगे, बी से आगे C D E F G H I J इसकी बात हो रही होगी, ओके, और इसमें बोला है कि बी समेत बी को इंक्लूड करना है, बी से आगे तो बोल रहा है लेकिन बी से ही स्टार्ट कर रहा है, बी समेत मतलब बी से ही हमें स्टार्ट करना है, ठीक है, बी सी डी अब ऐसे होगा, ओके। अगर इतना बोलता है बी से आगे, अगर ये नहीं लिखता बी समेत तो हम ये मान के चलते सी की बात हो रहा है, सी से स्टार्ट हो रहा है, सी डी ई एफ ऐसे स्टार्ट हो रहा है, लेकिन बी से आगे और बी समेत तो बी को ही इंक्लूड कर रहा है, ओके। अब उसके बाद से बोला कि अंग्रेजी वर्णमाला का प्रत्येक एकांतर अक्षर, ये वर्ड है एकांतर, एकांतर अक्षर का मीनिंग आप समझो, एकांतर अक्षर में, एकांतर अक्षर में एक्चुअली हो जैसे अल्टरनेट, एक छोड़ के एक की बात होती है, एक छोड़ के एक की बात होती है, एक छोड़ के एक की बात होती है, ऐसा बोला गया, ठीक है। एकांतर अक्षर छोटे अक्षर में लोअर केस में लिखा जाए और शेष अक्षरों को बड़े अक्षरों में लिखा जाए तो वर्ष के उत्तरार्ध के प्रथम मास को कैसे लिखा जाएगा। उत्तरार्ध का प्रथम मास मतलब आधा, एक साल में हमारा बारह महीने होते हैं, बारह महीने का आधा छह महीने, तो जून तक छह महीने हो गया, उसके बाद प्रथम मास जुलाई की बात हो रही है। वैसे ऑप्शन से भी आपको क्लियर हो रहा होगा कि जुलाई की ही बात हो रही है, तो जुलाई को कैसे लिखा जाएगा, ये बड़ा बढ़िया क्वेश्चन पूछ दिया था जब भी इस, इस UPSC ने पूछा। देखो ये क्वेश्चन में जान तो नहीं है, लेकिन एक मिनट सोचने पे मजबूर कर देगा। देखो कैसे कह रहा है ना कि बी से स्टार्ट करिए और बी को इंक्लूड करना है और एक अक्षर हमारा स्मॉल लेटर में लिखना है, एक कैपिटल लेटर में। तो बी को स्मॉल लिखा, फिर सी को कैपिटल, फिर डी को स्मॉल लिखा, फिर ई को कैपिटल, फिर उसके बाद एक सेकेंड, ई को कैपिटल, ठीक है, फिर उसके बाद से एफ को स्मॉल लिखा, फिर एफ के बाद फिर जी को कैपिटल, ओके, फिर उसके बाद से आई को स्मॉल लिखा, आई को स्मॉल लिखा, फिर उसके बाद से एक से एच है ना, एच को स्मॉल लिखा, आई को कैपिटल लिख दिया, ठीक है। उसके बाद से फिर उसके बाद से जे को स्मॉल लिखा, ठीक है, फिर उसके बाद से के को कैपिटल लिख दिया, फिर उसके बाद से एल को स्मॉल लिखा, फिर उसके बाद से हमारा एल को स्मॉल लिखा, उसके बाद से एल एम को कैपिटल लिखा और एन को स्मॉल लिखा, ऐसे ही लिखा जा रहा है, एन को स्मॉल लिखा, उसके बाद से ओ को कैपिटल लिख लिया। तो इस तरीके से हमें लिखना है। एक तो तरीका है कि पूरा लिख लो, क्वेश्चन समझो, क्वेश्चन में कह क्या रहा है। क्वेश्चन में कह रहा है कि बी से स्टार्ट कर रहे हैं, ओके, और एक अक्षर छोड़ के, एक अक्षर छोड़ के स्मॉल लेटर लिखते जा रहे हैं और बाकी जो बच गए उसको कैपिटल लेटर में। तो बी से स्टार्ट कर रहे हैं, बी को स्मॉल में लिखना है और अल्टरनेट एकांतर बोला, एकांतर अक्षर बोला है। इसका मतलब होता है कि एक को छोड़ के दूसरा वाला, ये अगर स्मॉल में है तो अगला भी स्मॉल में होगा, फिर एक को छोड़ के फिर अगला स्मॉल में होगा, फिर एक को छोड़ के अगला, एक को छोड़ के अगला स्मॉल में होगा, फिर एक को छोड़ के बीच में अगला स्मॉल में होगा, एक को छोड़ के अगला स्मॉल में होगा, वैसे एक को छोड़ के अगला स्मॉल में होगा। इस तरीके से हो रहा है। और बाकी जो बच गए उसको कैपिटल लेटर में लिखना है। क्वेश्चन पढ़ के इसे समझ पा रहे होंगे आप लोग। बाकी बच गया B D F H J L, ये सब हमारा स्मॉल में है, और जो बच गए वो मेरा कैपिटल लेटर में, मतलब सी बच गया बीच में, सी कैपिटल में होगा, फिर ई कैपिटल में होगा, जी कैपिटल में होगा, आई कैपिटल में होगा, फिर के कैपिटल में होगा, एम कैपिटल में होगा, ओ कैपिटल में होगा। तो इस तरीके से लिखा जाएगा। तो बोला जा रहा है कि इन सभी में से जैसे बी को लिखा गया, अगर बी मुझे उठाना हो तो बी स्मॉल ही लेना है, डी उठाना हो तो बी डी स्मॉल ही लेना है, एफ उठाना हो तो एफ भी स्मॉल ही लेना है, अगर ई उठाना हो तो ई कैपिटल लेटर में लेना है। ओके, तो बोला जा रहा है जुलाई कैसे लिखा जाएगा। सिंपल सा बात है, जुलाई को कैसे लिखा जाएगा। अब जुलाई को लिखने के लिए यहाँ पे देखो, अगर अल्टरनेट में लिखें तो जे है, यहाँ पे जे है ना, जे स्मॉल में लिखा गया तो स्मॉल में जे हो गया। ओके, फिर यू आता है तो यू की बाद में बात कर देंगे, एल का देखेंगे, एल भी स्मॉल हो गया तो एल स्मॉल हो गया। एक तो तरीका है पूरा लिखने के लिए, मैं आपको बता दूं, एक तरीका है कि पूरा ए बी सी डी लिख दीजिए, एक एक स्मॉल में, एक कैपिटल में, एक स्मॉल में, एक कैपिटल में, एक स्मॉल में, एक कैपिटल में, एक स्मॉल में, एक कैपिटल में लिख लीजिए, जेड तक लिख लीजिए। अब उसमें लिख लेंगे, अगर सही सही लिख लेंगे तो उसके बाद से देखेंगे जे कैसे लिखा गया, तो जे स्मॉल में यहाँ तो लिख दिया मैंने जे स्मॉल में। फिर एल क्या है, जुलाई में एल होता है ना, तो एल किस में है, तो एल भी स्मॉल में लिख दिया। फिर हम यू का देखेंगे, ऐसे ही लिखते जाएंगे, यू की भी बारी आ जाएगी। ओके, जैसे ओ के बाद O P Q R S T U, U की बारी आ जाती है, तो you small में लिखा गया, कैपिटल में ये देख लेंगे। फिर वाई की बारी आ जाएगी, वाई स्मॉल में लिखा गया, कैपिटल में लिखा गया। मेरे पास इतना टाइम नहीं है, मैं क्या करता, देखो मैं एक पैटर्न दिख रहा हूं कि देखो इनकी रैंकिंग से बात करता हूं। मैंने बोला ना कि CODING DECODING में हमेशा रैंकिंग से रिलेट कर लोगे तो आप दुनिया के सबसे सुखी इंसान कहे जाओगे। जैसे देखो बी की रैंकिंग दो होती है, सी की रैंकिंग तीन होती है, डी की रैंकिंग चार होती है, ई की रैंकिंग पाँच होती है, फिर एफ की रैंकिंग छः होती है, जी की रैंकिंग सात होती है, एच की रैंकिंग आठ होती है, फिर उसके बाद से आई की रैंकिंग नौ होती है, दस होती है। तो आपको एक पैटर्न दिख रहा होगा, ये बारह तेरह होता है, तो आपको एक पैटर्न दिख रहा होगा कि स्मॉल सारे के सारे इवन नंबर वाले ना स्मॉल होते हैं। देखो इवन दो नंबर वाला स्मॉल हो गया, फिर चार नंबर वाला स्मॉल हो गया, अल्टरनेट होगा तो दो, उसके बाद एक छोड़ के तो छठा नंबर वाला स्मॉल में लिखा जाएगा। तो ये बात समझ में आ रहा है छठा, फिर उसके बाद से सातवां आठवां नंबर वाला स्मॉल में लिखा जाएगा, फिर दसवां नंबर वाला स्मॉल में लिखा जाएगा, फिर बारहवां नंबर वाला स्मॉल में लिखा जाएगा। मतलब मैं एक पैटर्न देख रहा हूं कि बी जैसे एक छोड़ के जैसे दूसरा तो एक छोड़ेंगे तो चौथा आ जाएगा, फिर छठा आ जाएगा, फिर आठवां, दसवां, बारहवां, ये सारे स्मॉल में लिखेंगे। और कैपिटल में कौन से, तो ऑड नंबर वाले, ऑड इनकेस विषम संख्या जो विषम स्थान पे आ रहे हैं वो मेरे ऑड में लिखे जा रहे हैं। तो सिंपल है, अब हमारा क्वेश्चन सॉल्व हो गया। जुलाई में पहले इनकी नंबरिंग कर लेते हैं। जे जुलाई, जुलाई की स्पेलिंग में लिख लेता हूँ, जे यू एल वाई होता है, ठीक है। अब जे की रैंकिंग आती है दस, हमें दस लिखना है। फिर उसके बाद से यू की रैंकिंग आती है इक्कीस, फिर एल आता है बारहवें नंबर पे और वाई आता है पच्चीसवें नंबर पे, ठीक है। तो हमें दस को लिखना है, यू के लिए, जे के लिए क्या होता है दस। अब दस पे होगा तो मैं समझ रहा हूं कि ये इवन प्लेस पे है, सम संख्या वाला जितना था तो सम संख्या को हम स्मॉल में लिख रहे हैं, देखो यहाँ पे। और जो भी विषम संख्या वाला है, विषम संख्या वाले को मैं विषम संख्या वाले को कैपिटल में लिख रहा हूं, ठीक है, कैपिटल, ओके, जो भी है। अब यहाँ सम संख्या है, सम संख्या तो जे स्मॉल में लिखा जाएगा इसी के अकॉर्डिंग। फिर ये 21 है, 21 हमारा विषम संख्या है तो विषम संख्या वाला कैपिटल में लिखा जा रहा है तो यू कैपिटल में लिख देंगे। फिर ये 12 है, 12 हमारे स्मॉल में लिखा जाएगा तो 12 एल है स्मॉल में लिखा जाएगा। फिर उसके बाद से वाई का ये 25 है, 25 हमारा कैपिटल में लिखा जाएगा क्योंकि विषम संख्या वाला कैपिटल में लिख रहा है तो वाई मेरा कैपिटल में लिखा जाएगा। तो स्मॉल कैपिटल स्मॉल कैपिटल ऐसा कौन सा, तो हमारा डी सही आंसर है, डी सही आंसर। ये बड़ा अच्छा क्वेश्चन था, समझना था, क्वेश्चन में जान नहीं थी, लेकिन ऐसे भी क्वेश्चंस के लिए तैयार रहना चाहिए। तो मुझे नहीं पता कि UPSC क्या पूछने वाला, उनके दिमाग में एग्जामिनर का क्या चलेगा, आपको भी नहीं पता, किसी को भी नहीं पता प्रीवियस ईयर से। लेकिन एक हेल्प मिलती है कि उनकी थोड़ी माइंड रीडिंग किस तरीके से क्या-क्या पूछे जा सकते हैं, हम भी थोड़ा गेस कर सकते हैं। तो ये तो करा ही रहा हूं मैं, looks like as previous year वाले भी कराएंगे बहुत सारे क्वेश्चन। अभी हमें मई तक साथ रहना है, मई तक, अब मान लो कि अभी उधर ही मई बीच में पेपर है, अब कितने मई को है मुझे एग्जैक्ट डेट ध्यान नहीं, मैं मान के चल रहा हूँ अप्रैल तक है। तो अभी दिसंबर, दिसंबर अगर इस नवंबर के महीने को छोड़ भी दे, दिसंबर फिर जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल, मतलब पाँच महीने का है। तो पाँच महीने में अगर एक महीने में मान लो आप बीस क्लास भी मान के चल रहे हो तो सौ क्लासेज अभी आपके पास अवेलेबल है। और बाद में बीच में तो मैं मैराथन सेशन भी लेके आने वाला हूँ बारह बारह घंटे की, एकदम एग्जैक्ट कैसे कैसे कुछ गेस क्वेश्चन, उसमें कुछ प्रीवियस ईयर होंगे, कुछ अपनी तरफ से बनाए हुए क्वेश्चन होंगे। मैराथन भी लेके आने वाले हैं दस दस घंटे की, बारह बारह घंटे की, जितना भी हो सकता है वो टाइम देख लेंगे हम लोग। दो तीन, दो तीन तो मैराथन में लेके आऊँगा।
मोर देन टू मैराथन लेके आऊँगा, तो वो भी सेशन चलेंगे। तो कुल मिला के आपकी अभी 120-130 घंटे की क्लास अभी तक इस सीजन में होने वाली है। इसमें बहुत सारा प्रैक्टिस करेंगे, ऐसे क्वेश्चंस और भी देखेंगे। लेकिन प्रीवियस ईयर कराने का मेरा एक तरीका रहता है कि आपको अंदाज़ा लग जाए। कभी-कभी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन टफ भी होते हैं, रीजनिंग में वैसे तो टफ पूछता नहीं है, मैथ में मैं बता रहा हूँ, उसमें थोड़े टफ होते हैं, तो उनकी भी आदत डालिए भाई, सामना उसी से होना है आपका। अभी कर लीजिए या डायरेक्ट पेपर में करोगे, करना तो पड़ेगा आमना सामना। पेपर में करोगे तो फिर टीचर को बोलोगे कि सिंपल सिंपल पढ़ा दिए। कोई भी टीचर अगर सिंपल सिंपल पढ़ा रहा है या बच्चों वाली बातें बता रहा है तो फिर आप उस समय कोसोगे। तो उससे अच्छा अभी सामना कर लीजिए, अभी टाइम है, सोचेंगे समझेंगे कैसे टैकल करते हैं क्वेश्चन को, कैसे समझते हैं, कैसे टाइम देते हैं, बस हो जाएगा। ज़्यादा मैं समय नहीं मांग रहा, रोज का एक घंटा मांग रहा हूँ यूट्यूब पे। बाकी जो पेड वाले होंगे तो उनका तो चल ही रहा है बढ़िया, ठीक है। तो फिलहाल देखिए प्रैक्टिस के लिए इसका आंसर बताइए, जल्दी करिए। हाँ जी, ये 18 का क्वेश्चन है UPSC. ये क्वेश्चन समझ में आ गया सबको, एक बार कमेंट करके बता दीजिए। देखो इसमें बस कितना इसके स्टेटमेंट में जान थी, स्टेटमेंट अगर समझ में आ गया तो क्वेश्चन में कोई जान नहीं है। क्वेश्चन का हमने लिख लिया, या तो ए से जेड तक लिख, ये बी से जेड तक लिख लो। बस इसने बोला है बी को स्मॉल में लिखना है और एक छोड़ के एकांतर मतलब एक छोड़ के अगले को फिर स्मॉल में लिखना है, फिर एक छोड़ के अगले को स्मॉल में लिखना है, एक छोड़ के अगले को स्मॉल में लिखना है। या तो आपके पास अगर ये इतना सेंस नहीं बन पा रहा है कि आप कर पाओ तो आपके पास ऑप्शन है कि जेड तक आप लिख लेते। अगर ऐसे कभी फंस गए, मान लो इस इधर इसमें दे रखा है, हो सकता है ए से स्टार्ट करके अगली बार दे दे, एकांतर की जगह दो छोड़ के बोल दे, समझ पा रहे हो, दो छोड़ के बोल दे, तीन छोड़ के बोल दे, तो ए बी सी डी आप ए से जेड तक लिख लोगे। जैसा स्टेटमेंट बोला है, अगर स्टेटमेंट UPSC का आप समझने लगे और उसको समझ के करने, मतलब समझ के कैसे करना है वो सम, सीख गए आप, तो बस UPSC में कोई जान नहीं UPSC के सी सेट में। बस इनके स्टेटमेंट जो लिखते हैं ना उसी में सब कलाकारी होती है, वो समझ में आना चाहिए आपको, ठीक है। तो वही मैंने लिख दिया, या तो बी से लेकर जेड तक लिख लो, फिर जो जी के लिए क्या आ रहा है, जे स्मॉल में लिखा है कि कैपिटल में लिखा है, यू स्मॉल में लिखा है कि कैपिटल में लिखा हुआ है, ऐसे देख लो, आई स्मॉल में लिखा है कि कैपिटल में लिखा है देख लो, वाई स्मॉल में लिखा है कैपिटल में लिख लो, या थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे ऐसे हो जाएगा, ठीक है। चलो आगे करते हैं इसका। Mumbai, M U M B A I, Mumbai, Mumbai का लिखा गया L S J X V C, okay.
अब इसमें है ये तेरह हो गया, ये इक्कीस हो गया, तेरह हो गया, दो हो गया और एक हो गया, नौ हो गया। फिर ये बारह होता है, उन्नीस होता है, ये दस होता है ना, ये दस हो गया, ये पच्चीस हो गया, ये बाईस हो गया और ये तीन हो गया, ठीक है। और मैं नंबरिंग तभी स्टार्ट किया, मैं एक बार चेक कर ला कर लिया हूँ कि पोजीशन कोडिंग का नहीं है, नहीं है, क्योंकि एम का एम का नहीं दे रखा है, एम इसमें एम का एन होता है तो एन भी इसमें कहीं नहीं रखा, अपोजिट अल्फ़ाबेट भी नहीं है। एम का अपोजिट क्या होता है, एन, तो एन भी इसमें नहीं दे रखा है। तो दो मैं पहले से ही चेक करता हुआ चल रहा हूँ और कि पोजीशन कोडिंग है कि अपोजिट है, ये न होने के बाद मैं नंबरिंग लिख रहा हूँ, ठीक है। अब अगर ध्यान से देखेंगे तो ये हमारा, ये देखो तेरह है, बारह है तो माइनस वन आ रहा है, ठीक है। इक्कीस है, उन्नीस है तो माइनस दो आ रहा है। ये देखो तेरह है, दस है तो माइनस का तीन आ रहा है। यहाँ पे दो है, पच्चीस है तो ये माइनस चार ही आ रहा होगा, ओके। फिर यहाँ से देखो एक है, बाईस है तो ये माइनस पाँच आ रहा है, ठीक है। और यहाँ देखो ये हमारा आ रहा हो नौ से तीन जा रहा है तो माइनस का छः है, तो minus one, minus two, minus three, minus four, minus five, minus six इस तरीके से आ रहा है। तो दिल्ली के लिए क्या होगा, Delhi D E L H I, Delhi के लिए क्या होगा, तो दिल्ली के लिए हमारा चार है, ये पाँच है, बारह है, आठ है और नौ है। ये माइनस वन करेंगे तो चार में से एक घटा देंगे तीन, और तीन हमारा सी के लिए होता है। माइनस का दो कर देंगे तो पाँच में से दो गया तीन, तो ये सी के लिए हो गया। माइनस तीन करेंगे तो बारह में से तीन जाता है तो नौ, नौ हमारा आई के लिए होता है। फिर माइनस का चार करेंगे तो आठ में से चार गया चार, और चार हो गया हमारा डी के लिए। फिर यहाँ से माइनस का पाँच कर लेंगे तो नौ में से पाँच गया चार, और चार हमारा होता है डी के लिए। तो C C I D D, C C I D D, C C I D D हमारा बी पार्ट सही आंसर है, ओके। ठीक है, बोलो ना सर, प्लीज सर, सर आप टेंशन क्यों लेते हैं, ये बच्चे होशियार सब कुछ फोड़ देंगे, कोई बात नहीं। क्या कोई कह रहा है सर प्लीज सर, क्या बताइए क्या कहना है, मैं कमेंट नहीं पढ़ पाया। एक बार अगर कोई डाउट हो, कोई प्रॉब्लम हो तो एक बार फिर से आप टाइप कर दीजिए। आगे बढ़ते हैं, चलिए ओके। अब देखो इसमें दे रखा है एक ये भी टाइप होता है, ये टाइप, ये टाइप मैंने कराया नहीं था आप लोगों को, ये वाला टाइप, ये टाइप एक बार देख लो। हाँ जी, ओके, देखिए इसमें दे रखा है रमन का दे रखा है कोड एक दो तीन चार पाँच दे रखा है, तो दिनेश का भी दे रखा है कोड। तो इसमें दो शब्द लिखे गए, एक लिखा गया Raman, R A M A N, Raman. अभी तक एक शब्द लिखा होता था और यहाँ पे एक शब्द लिखा होता था, तो फिर नंबरिंग करते थे, लेकिन यहाँ पे नंबरिंग करके ही लिखा गया है, ठीक है। फिर उसके बाद से दिनेश का लिखा गया D I N E S H, Dinesh लिखा गया, इसके सामने भी एक अंक लिख दिया गया है। ओके, अब एक्चुअली इन अंकों को लिखते हैं इनके नीचे एक दो तीन चार और पाँच। ओके, इसका लिखा गया है छः सात पाँच आठ चार और ये नौ लिखा गया है, ठीक है। अगर मैं नंबरिंग की बात करूं इसमें, ये एक टाइप ये भी आ चुका है, ये कौन से में UPSC 2018 का ही क्वेश्चन है, सिंपल ये। अब ये टाइप था कि जैसे देखो रमन है, रमन और दिनेश दो शब्द लिखे गए, इनका अगर आर का लिखोगे 18 होता तो 18 कहीं यूज हुआ नहीं है, ए का वन होता चलो वन हो गया, इक्कीस का तेरह होता नहीं, इसका देखो एक होता है, तो कुछ अलग से लिखे गए हैं, ठीक है। मतलब नंबर्स जो लिखे गए हैं वो इनकी रैंकिंग से रिलेट करके नहीं लिखा गया है, आप ध्यान से देखोगे तो। तब अब ये क्या होता है तो देखो इसमें बहुत ही सबसे कोडिंग डिकोडिंग का सबसे आसान टाइप यही होता है एक तरीके से। अब इसमें देखो जो लिखा गया है, एक शब्द दिया गया रमन, दूसरा शब्द दिया गया दिनेश, और हमसे पूछा गया है H A M A M Hamam, H A M A M पूछा गया, ठीक है, ऐसा पूछा गया। तो ऐसे क्वेश्चन में हम सबसे पहले देखते हैं कि क्या जो पूछा गया है उसके सारे सारे अल्फाबेट इसमें मिल रहे हैं इन दोनों को मिला के। तो देखो एच है तो एच यहाँ पे दिख जाएगा आपको दिनेश में, ए है इसमें जो पूछा जाने वाला तो ए रमन में दिख जा रहा है, फिर एम दिख रहा है तो एम भी रमन में दिख रहा है, ए भी है तो इसमें ही रमन में दिख रहा है, एम भी रमन में दिख रहा है। तो ये सबसे सिंपल टाइप होता है। अब इसमें ज़्यादा दिमाग ना लगाता लगाते हुए बस आप ये देखो कि आर के लिए वन होता है, ए के सामने दो तो दो हो गया, एम के लिए कोड हो गया तीन हो गया, ए के लिए चार हो गया, एन के लिए पाँच हो गया, डी के लिए छः हो गया, आई के लिए सात हो गया, एन के लिए पाँच हो गया। देखो एन के लिए यहाँ भी पाँच, यहाँ भी पाँच, तो मतलब जो जिसके सामने पड़ रहा है, ये दूस पहले नंबर पे तो पहले के लिए पहला, दूसरा दूसरा, वो उसी के लिए सिंपल कोड हो जाएगा, ठीक है, वो उसी के लिए हो जाएगा। आई के लिए आठ हो गया, एस के लिए चार हो गया और एच के लिए नौ हो गया। तो अब इसमें आपको जिसका भी आंसर बताना है तो जो जिसके सामने, जैसे इसमें एच है तो एच के सामने देखेंगे क्या आ रहा है, एच के सामने नौ तो एच के लिए नौ हो गया, यहाँ नौ आ जाएगा। ए है तो ए यहाँ पे दिख रहा है, ए के लिए दो है, एक मिनट, एक दो तीन चार, ए ओ है ना, ये ओ है, सॉरी, रमोन है, रमन नहीं है, मैं भी कहूँ यहाँ दो है तो यहाँ भी दो होना चाहिए। ओ के लिए चार है, ठीक है, रमोन है <laughs> ठीक है। अब ये देखो एच ए, अब ए है तो ए के लिए दो था तो ए के लिए दो हो गया के सामने, एम के लिए तीन था तो एम के लिए तीन हो गया तो यहाँ पे तीन हो गया, फिर ए के लिए दो था तो ए के लिए दो हो गया, एम के लिए हमारा एम सॉरी एम यहाँ पे है तीन तो इसके लिए तीन हो गया, वैसे इसका जरूरत नहीं थी ओ का, तो हमारा आंसर आ गया नौ दो तीन दो तीन, नौ दो नौ दो तीन दो तीन, ये हमारा आ गया आंसर, ठीक है, ओके। तो इस ये सबसे इजीएस्ट तरीका, इजीएस्ट आपका टाइप है कोडिंग DECODING का। इसमें आपको ज़्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं। इसमें एक अच्छा क्वेश्चन पूछा जाता है, वो थोड़ा सा टाइम बच रहा है तो मैं बता रहा हूँ, ओके। इसमें एक होता है कि सिंगल डिजिट कन्वर्जन का होता है। देखो इस टाइप की पहचान है, सबसे पहले मैं बता दूं इस टाइप की पहचान है कि जो अल्फाबेट लिखा गया है, सारे अल्फाबेट जो पूछा गया है ना, इन जो पूछा गया है इसके जितने भी सारे अल्फाबेट हैं इन दोनों इन, इन दोनों में से मैच कर जाएंगे, इन दोनों में मिल जाएंगे। तो बस इसमें आर पहले नंबर है तो आर के लिए एक मान लेंगे, ये दूसरे नंबर पे तो ए के लिए दो मान लेंगे, एन तीसरे नंबर पे तो एन के लिए एम के लिए तीन मान लेंगे, ओ चौथे नंबर पे है तो ओ के लिए चार और एन पांचवें नंबर पे तो इसके लिए पांच हो गया। फिर इसके लिए वैसे ही मान लेंगे उस तरीके से, जो जिसके सामने आ रहा है उसके लिए अल्फाबेट हो गया और सारे इसमें मैच हो जा रहे हैं, ठीक है। तो ये सबसे ईजीएस्ट पार्ट होता है, कुछ उसी से इंस्पायर्ड होके ये वाला भी टाइप है। एक्चुअली ये कोडिंग DECODING का तो नहीं है, लेकिन इसी में मैंने रख लिया। एक बार पूछा था 2017 में UPSC ने पूछा, और आप देखो हर साल कुछ नया टाइप चेंज कर रहा है UPSC, तो कुछ एक्स्ट्रा टाइप भी हमें पढ़ने पड़ेंगे। जैसे अभी ग्रुप कोडिंग का तो पूछा नहीं है, अपोजिट का पूछ चुका है, इसके बाद अपोजिट का आ जाएगा। ग्रुप कोडिंग का नहीं पूछा, रिवर्स का भी नहीं पूछा, तो हो सकता है चांस हो रिवर्स और ग्रुप कोडिंग का है। उसके अलावा भी टाइप मैं करा दूंगा आप लोगों को, ओके। फिलहाल कह रहा है कि किसी निश्चित कोड में कि कह रहा है लाल रंग चाक, एक शब्द एक वाक्य लिखा गया है, इसमें तीन शब्द हैं, तीन शब्द हैं, ठीक है। इसमें एक है लाल है, रंग है, चाक है, और नंबर लिखा गया एक जिसमें तीन है नंबर्स, ओके, दो पाँच छः हो गया। मतलब इसमें ऐसे क्वेश्चंस में सिंपल है कि एक शब्द, इसका एक शब्द एक नंबर को रिप्रेजेंट कर रहा होगा, दूसरा शब्द दूसरे नंबर को रिप्रेजेंट कर रहा होगा, जरूरी नहीं है कि सीक्वेंस में ही हो, ठीक है। और एक शब्द तीसरा शब्द एक किसी इसमें से किसी एक नंबर को रिप्रेजेंट कर रहा होगा, ठीक है। और वैसे ही है यहाँ पे लिखा है कि हरा रंग फूल, हरा रंग फूल है तो इसमें भी तीन शब्द हैं, हरा है, रंग है, फूल है, और इस नंबर में भी तीन नंबर्स हैं, एक दो तीन है, ठीक है, तीन डिजिट है, तीन डिजिट। अब इस नंबर पे तीन डिजिट है तो एक डिजिट किसी एक न, एक एक शब्द को रिप्रेजेंट कर रहा होगा, दूसरा डिजिट किसी किसी एक शब्द को रिप्रेजेंट कर रहा होगा, एक इसमें से एक और डिजिट किसी तीसरे शब्द को रिप्रेजेंट कर रहा होगा, ठीक है। ये पता नहीं है, हो सीक्वेंस में नहीं होता है। ऐसा मत करना कि पांच हो गया हरा के लिए, दूसरे नंबर पे आठ है रंग इसके लिए और नौ हो गया, इस तरीके से नहीं, इनमें से कोई मैच कर जाता है, ठीक है। अब इस क्वेश्चन को करने का सबसे सिंपल तरीका मैं आपको बताता हूं, ठीक है। और एक और शब्द लिखा गया, यहाँ पे भी एक अंक लिखा गया है, एक अंक लिखा गया और एक शब्द लिखा गया है। शब्द नहीं, एक नहीं है, एक वाक्य में तीन शब्द हैं, सफेद है, रंग है और चाक है, ठीक है। अब ऐसे क्वेश्चन करने का सबसे सिंपल तरीका है कि किन्हीं दो को उठाइए, उसमें जो कॉमन है उनको कैंसिल करिए, वह उनको जो कॉमन होते हैं वो मैच कर जाते हैं। जैसे देखो मैंने इसको उठाया दो सौ छप, दो सौ चौवन और ये दो सौ छप्पन, ओके, दो सौ चौवन, दो सौ छप्पन, या इससे पहले इनको उठाओ, दो सौ छप्पन है और पाँच सौ फाइव एट नाइन है। अब इन दोनों में शब्द पहले देखो क्या कॉमन है, तो शब्द देखेंगे लाल रंग चाक, यहाँ पे लिखा हरा रंग फूल, तो इसमें भी रंग है और इसमें भी रंग है, तो रंग रंग जब दोनों में है और नंबर दोनों में कॉमन, यहाँ दोनों के इसमें रंग रंग कॉमन हो गया, तो नंबर्स में भी देखेंगे क्या क्या कॉमन है। तो इसमें देखोगे यहाँ पे कॉमन है पांच है, तो पांच हो गया और ये पांच हो गया, ठीक है। तो पांच पांच कैंसिल कर लो एक तरीके से। तो एक बात समझ में आई कि रंग के लिए, रंग के लिए पांच आता है, रंग के लिए पांच आता है, क्योंकि दोनों में रंग कॉमन है। शब्दों में देखेंगे लाल रंग चौक, हरा रंग फूल, तो यहाँ भी रंग यहाँ भी रंग, और इसमें अंक में देखेंगे तो दो सौ छप्पन फाइव एट नाइन, तो इनमें हमें पांच कॉमन है, इसमें भी पांच है, इसमें भी पांच है, इसका मतलब रंग के लिए पांच आ रहा होगा, रंग के लिए पांच आ रहा होगा, ठीक है। अब फिर उसके बाद से पांच हो गया रंग के लिए। अब यहाँ पे देखो रंग के लिए पांच हो गया तो तीसरे वाले में कैंसिल कर देंगे, ठीक है। अब उसके बाद से देखो अब इसको और इसको एक बार चेक कर लेते हैं, इसको इसको, तो अब इसमें देखो सफेद रंग चाक था, इसमें लाल रंग चाक था, रंग का तो मुझे पता चल गया। फिर हमें वही है दोनों में, फिर इन दोनों में देखेंगे कॉमन क्या है, तो चाक, चाक कॉमन है, चाक कॉमन है, ठीक है। अब चौक कॉमन है तो सब नंबर में देखेंगे तो ये दो कॉमन हो गया, यहाँ पे भी दो कॉमन हो गया, तो इसका मतलब चाक के लिए, चाक के लिए दो आ रहा होगा, ठीक है। चाक के लिए क्या आ रहा होगा, तो दो आ रहा होगा, ठीक है। अब बच गया हमारा यहाँ पे सफेद एक शब्द बच गया और यहाँ पे एक अंक बच गया, तो सफेद के लिए चार आ रहा होगा। और इसमें देखो इसमें, इसमें बच गया हमारा लाल और लाल के लिए छह आ रहा होगा। तो क्वेश्चन पूछा गया है कि उस कोड में सफेद को इंगित करता है, तो सफेद के लिए हमारा चार आ गया, तो सफेद के लिए क्लियर हो गया चार आ गया, ठीक है। सफेद के लिए कितना आ गया, चार आ गया, तो डी बी हमारा सही है, सॉरी हमारा बी पार्ट सही है, ओके। तो देखो ये क्वेश्चन एक अलग तरीके का होता है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन होता है, इसमें भी कुछ करना नहीं है, reasoning वैसे ही सिंपल है यार।
मैथ में मजा आता है। <laughs> REASONING तो मैं पढ़ाता हूँ तो लगता है कि दिमाग पे जोर ही नहीं डाल रहा हूँ मैं, बस ऐसे ही बस आपको एक रेडियो रिकॉर्डर जैसे, टेप रिकॉर्डर जैसे बोलता जा रहा हूँ, कैसेट लग गया है, बस बोलता जा रहा हूँ, बोलता जा रहा हूँ, बोलता जा रहा हूँ। REASONING में जान होता ही नहीं, बहुत कुछ बताने को है ही नहीं इसमें, बस प्रैक्टिस मैटर करता वो करा ही रहा हूँ मैं। यही मैथ्स होता हो तो उसमें बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें होती हैं, मैथ्स जान होता है। ओके, अब देखो एक बार और रिपीट कर देता हूँ मेरे भाई। इसमें देखो ऐसे क्वेश्चंस दे रखा है, तो एक अंक दिया जिसमें तीन डिजिट है। इधर देखो एक पूरा का पूरा लिखा लाल रंग चाक, इसमें तीन शब्द हैं, इस इधर भी तीन शब्द है, एक एक अंक दे दिया जिसमें तीन डिजिट है। तो एक शब्द एक डिजिट, एक शब्द एक डिजिट, एक शब्द एक डिजिट को रिप्रेजेंट कर रहा होगा, ठीक है। तो सिंपल सी बात है, पहले दो का उठाओ या कैसे भी आप फिल्टर करो, कैंसिल करके आप करते रहो। जैसे मैंने पहले दो को उठाया तो पहले दो में कॉमन था, रंग था, रंग कॉमन था, तो रंग से रंग कैंसिल कर दिया हमने, ठीक है। रंग था, रंग रंग कॉमन था, तो रंग और रंग हो गया। और नंबर में मैंने दोनों के लिए देखा पाँच पाँच कॉमन था, तो अब यहाँ रंग कॉमन है, यहाँ पाँच कॉमन है, तो हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ रंग के लिए पाँच आ गया, मैंने उसको हटाया, ठीक है। अब मैं इसको और इसको देख रहा हूँ, इसको पहले और तीसरे को। अब इसमें रंग इसमें भी था, इसमें भी रंग था, तो इसका मतलब रंग का तो पाँच कंफर्म हो गया था कि रंग का पाँच होता है, तो ये पाँच हमने हटा दिया दोनों में से, ठीक है। फिर बचा हमारा, बचा इन दोनों में एक और शब्द कॉमन आ रहा है, ये ला, ये चाक है और चाक है, और इसमें एक नंबर और कॉमन आ रहा है पाँच के अलावा दो और दो, तो कंफर्म है कि चाक के लिए दो आ रहा होगा, इधर भी चाक के लिए दो और चाक के लिए दो। तो अब एक बात समझ में आ गई कि यहाँ पे छः है, छः लाल के लिए है और यहाँ पे चार है सफ़ेद के लिए। हमसे पूछा है सफ़ेद रंग को इंगित करने वाला, तो सफ़ेद के लिए चार आ गया, चार सही है, ठीक है, बड़ा सिंपल है। ये क्वेश्चन देखेंगे, ये UPSC 2016 का है, अभी UPSC वाला ही पार्ट चल रहा है, 2016 का है। ओके, जल्दी जल्दी। अब इसमें लिखा गया है, देखो इसमें अब मैंने बोला देखो पोजीशन कोडिंग एक बार चेक करना, तो अगर ध्यान से देखोगे पोजीशन ये एस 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 भी इसमें है, एम है, एम है, एम है, ई है, ई है, टी है, पोजीशन कोडिंग ही है। इसमें भी देख लो एन है तो एन इसमें भी दे रखा है, ए है तो ए भी है, ई है तो ई है, आर है तो आर भी है, ई है, ई है, आर है, आर है, मतलब ये पोजीशन कोडिंग का क्वेश्चन है, बड़ा सिंपल क्वेश्चन है पोजीशन कोडिंग का। तो S Y S T E M हो गया, सिस्टम हो गया मेरे भाई। ओके, सिस्टम को लिखा गया S Y S M E T, ऐसा लिखा गया। सिस्टम को S Y S T E M को S Y S M E T लिखा गया। ओके, फिर उसके बाद से नियरर लिखा गया N E N E A R E R ऐसा लिखा गया, नियरर लिखा गया, ठीक है। अब इसके लिए हमारा लिखा गया A E N R E R ऐसा लिखा गया, ठीक है, इसका नियरर का। तब इसमें आप देखोगे एक बार ध्यान से कि जैसे देखो है तो सारे वही पैटर्न क्या लग रहा है वो देखेंगे। तो हमने देखा कि देखो क्या है, ये क्रॉस में आ रहा है। जैसे देखो एस, इस तरह देखो टी का टी आ गया, शुरू के तीन लास्ट के तीन अगर ऐसा देखेंगे तो टी का टी एम का एम ऐसे क्रॉस में, और ये ऐसे ही हो गया, मतलब ये क्रॉस में आधा आधा बांट दिया और क्रॉस में क्रॉस में हो जा रहा है। देखो ये एस एस है, ये तो सेम है, इसमें समझ में नहीं आ रहा, लेकिन इधर समझ में आ रहा है टी का टी एम का एम ऐसे आ गया और ये वाई का वाई ऐसे, ठीक है। इसमें भी कुछ ऐसे ही हो गया, आधा आधा बांट लिया, छह अल्फाबेट थे, छह अल्फाबेट थे, तो ये एन ए और ई एस है, आर आर और ई एस ही हो रहा होगा, इधर क्रॉस है तो इधर भी क्रॉस होगा, कुछ इस तरीके का पैटर्न बन रहा है, ओके। तो इसी भी यहाँ पे हमसे पूछा फ्रैक्शन का, दिया है छह अल्फाबेट, इसमें छह अल्फाबेट लेकिन पूछा है आठ का। तो मैंने आपको हमेशा बताया है कि अगर इस ग्रुप कोडिंग का होता है, ग्रुप कोडिंग में मैंने बताया था ना ऐसे पैटर्न होता है, ये ग्रुप कोडिंग का, ग्रुप कोडिंग का क्वेश्चन है और उसमें, उसमें भी पोजीशन कोडिंग इंक्लूड है, ठीक है। ग्रुप कोडिंग का तो है लेकिन कोई चेंज नहीं हुआ, पोजीशन के अकॉर्डिंग ग्रुप कोडिंग बना दिया गया, शुरू के तीन लास्ट के तीन, ये मैंने आपको टाइप कराया था, शुरू के तीन लास्ट के तीन। अगर चार होता है तो चार में क्या करते हैं, इसमें आठ पूछा है तो आठ में, तो इसमें छः थे तो तीन तीन को बांट दिया दो पार्ट में, या आठ है तो चार चार को बांट देंगे, ठीक है। तो सिंपल से हमारा आंसर आ जाएगा, स्पेस नहीं है क्या, ओके चलो कोई बात नहीं, यहाँ कर लेते हैं, F R A C T I O N fraction है, इसको हम लिख लेते हैं शुरू के चार लास्ट के चार, मतलब ऐसे लिख लिया। अब ये ऐसे कुछ होगा, लास्ट वाला शुरू में ऐसा कुछ होगा, इस तरीके से बन जाएगा, ठीक है। एफ लास्ट में आ गया तो एफ लिख लिया, उसके बाद से आर आ गया आर लिख लिया, फिर ए आ जाएगा, फिर उसके बाद से सी आ जाएगा ऐसे, फिर लास्ट के चार को लिख लिया हमने, लास्ट के चार को, तो ये हो गया लास्ट वाला, यहाँ शुरू वाला लास्ट में आ जाएगा, टी आ गया, फिर आई आ गया, फिर ओ आ गया, फिर एन आ गया। तो फाइनली आंसर है C A R F N, C A R F N, C A R F N O I T, O I T. तो हमारा डी सही पार्ट है, डी सही आंसर है। ओके, क्वेश्चन सेम था, सिंपल था, पोजीशन कोडिंग का क्वेश्चन है, जो अल्फ़ाबेट ऊपर वही नीचे, बस उसको ग्रुप तरीके से ग्रुप अल्फ़ाबेट जैसे इस सीक्वेंस बना दिया गया है, ठीक है। ग्रुप इसमें मैंने ऐसा भी टाइप बताया था कि नंबरिंग कर लो, एक दो तीन चार ऐसे कर लो, फिर उसमें देखो, लेकिन इसमें कंफ्यूजन की बात है एस वाई एस, तो ये इसमें कौन सा चेंज हो रहा है कि नहीं हो रहा है, तो इसके लिए हम देखेंगे तो भाई ग्रुप कोडिंग का था। अब इसमें देखो जैसे छः अल्फ़ाबेट दिया, पूछ दिया, UPSC है तो कुछ तो एक्स्ट्रा करेगा ना, कुछ दिमाग लगाएगा, सिंपल को सिंपल नहीं रहने देता है UPSC. UPSC ने कसम खा रखा होता है कि सिंपल पूछेंगे लेकिन करने भी नहीं देंगे आपको, सीधी सी बात है, कंफ्यूज भी करके रख देंगे।
इसीलिए हम UPSC हैं, गर्व से कहो कि UPSC हैं, ठीक है। <laughs> ओके, तो सिंपल पूछेंगे लेकिन हम करने भी नहीं देंगे, कंफ्यूज कर देंगे। कितनी अच्छी बात बोल दी मैंने, ओके, डिस्क्राइब करने के लिए। तो वही बात है कि सिंपल है, छः का छः अल्फाबेट, छः अल्फाबेट तो छः पूछा जा सकता था, लेकिन उन्होंने बोला कि नहीं मैं छः नहीं पूछूँगा, मैं आठ पूछता हूँ, देखो दिमाग लगा पाते हो कि नहीं आप, ठीक है। तो वही है, तो छः में आप देखो शुरू के तीन लास्ट के तीन, तो वैसे आठ में मैंने बताया था, इसीलिए बार बार मैं पॉइंट आउट करता जाता हूँ। लोग कहते हैं कि थोड़ा सा सर तेज पढ़ा दीजिए, थोड़ा जल्दी जल्दी करा दीजिए। अब जल्दी जल्दी में ये सब बातें नहीं, जब ग्रुप कोडिंग करा रहा था तो मैंने आपको एक क्लियरली समझाया था कि छः का है तो शुरू के तीन लास्ट के तीन देखो, आठ का है तो शुरू के लास्ट, शुरू के चार लास्ट के चार, चार चार पार्ट में बांट दो, दस है तो पाँच पाँच पार्ट में बांट दो, और ऐसे क्रॉस में करो। देखो वो चीज़ यहाँ काम आ गई। तो हर चीज़ के पीछे रीजन होता है मेरे भाई। ओके, आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन करते हैं। हाँ जी, अब ये हमारा यूपी, यूपी पीसीएस का है क्वेश्चन। ओके, एक सी एक्स्ट्रा लगा दिया गया इसमें। ओके, 2019 का क्वेश्चन है। बोला जा रहा है डेट का डब्ल्यू जेड जी वी लिख दिया गया है, तो निम्नलिखित में से किस कोड को कम लिखा जाता है। ओके, इसमें था कि डब्ल्यू जेड जी वी ऐसा है ना, अब उसको बाद से पूछा जा रहा है कम को क्या लिखा जाएगा। ओके, बड़ा सिंपल है मेरे भाई, इसका नहीं डेट का लिखा गया ना डब्ल्यू, ओहो वाह विनीत सर वाह। ओके, डेट है डी ए टी ई, कल की तारीख तो याद होगी ना। <laughs> फिर से इंतजार बढ़ गया, कल ऐसा क्या हुआ था कि इंतजार बढ़ गया फिर से, बेसब्री से पूरे महीने इंतजार किए बहुत लोग। ओके ओके, देखिए डी ए टी मैंने बोला था कि देखो अल्फाबेट पोजीशन का है क्या, डी है तो डी नहीं है, लेकिन अपोजिट देखोगे तो आँखों में चमक आ जाएगी। डी डब्ल्यू एक दूसरे का अपोजिट, ए का जेड होता है, टी का जी होता है, ई का वी होता है, अपोजिट है। जब अपोजिट है मेरे भाई, डी का डब्ल्यू, ए का जेड, आज डब्ल्यू डी डब्ल्यू में रहती थी, फिर आज मिलने का मन किया, ट्रिक बताया था मैंने, जीटी रोड पे घर था, सी एक्स कॉम्प्लेक्स था, ई वी एल ओ वी में लव होता है ना, एल ओ वी में वी ई एक पेयर है, एल ओ ये एक दूसरे का अपोजिट है। पूरा मैंने इससे लास्ट टू लास्ट क्लास में बताया था, पूरा अच्छे से ट्रिक बताया था, सारी क्लासेज देखा करो आप लोग। ओके, वैसे सी का होता है, सी का एक्स होता है, अच्छा कम का पूछा है ना, सी एक्स कॉम्प्लेक्स में रहती थी वो, एल का होता, अभी बताया मैंने, एल लव में एल ओ आता है, एम का मन नहीं लग रहा था, एम एन होता है, लव में वी ई आता है तो ई का वी हो गया, तो हमारा आंसर आ गया X L N V, X L, X L N V, X L N V, ये हमारा एक्स एल एन वी हो गया। ए पार्ट सही आंसर है।
कोई कह रहा है कि सर सब कुछ हुआ बस कुछ ना बोला। हाँ जी, कभी कभी खामोशियाँ सब कुछ बोल जाती हैं। ओके ठीक है, हिंदुस्तान याद रखेगा। कोई बात नहीं, हम तो सीरियस एस्पिरेंट हैं, हम बस किताबों की तरफ चलो। विवेकानंद जी ने बोला ना कि वेदों की तरफ लौटो, तो वैसे ही आप, हम आपको आह्वान कर रहे हैं किताबों की तरफ लौटो। दयानंद सरस्वती ने शायद बोला था, कंफ्यूजन हो गया, चलो कोई बात नहीं, मेरा हिस्ट्री सब्जेक्ट नहीं है, मैं मैथ्स पढ़ाता हूँ, ठीक है। कोई कह रहा है जैसे मेरा मन नहीं कर रहा आंसर देने को। देखो वास्तविकता है मेरे दोस्त, थोड़ा सा देश की बात आ जाती है तो थोड़ा बुरा लगता है, लेकिन वास्तविकता तो यही है कि हमें खुद के लिए खुद की रोटी खुद का जुगाड़ करना है, कोई आगे नहीं करेगा। तो रियलिटी है कि जल्दी से मूव ऑन हो जाना अच्छी बात होती है, तुरंत देखो तुरंत मूव ऑन होइए, अपनी रोटी के जुगाड़ में लग जाइए, अपनी पद अपनी गरिमा के जुगाड़ में लग जाइए कि कैसे हमें। सर्कल बहुत दुख हुआ क्रिकेट मैच देखने के। ओके, कोई कह रहा है सर आप भी एस्पिरेंट हो, नहीं, अब पढ़ाने में हम पढ़ाने में आनंद आता है तो पढ़ा रहे हैं। ओके, तो चलिए आज के लिए इतना ही। फिर मैं आपको बता दूं, एक दो एक क्वेश्चन होमवर्क दे के जा रहा हूं मैं, रुक जाइए होमवर्क दूंगा अभी। फिलहाल अगर जी किसी को सी सेट में प्रॉब्लम आ रही होगी, प्रैक्टिस प्लस सीक्वेंस में कॉन्सेप्ट सीखना है, वन बाई वन सीखना है, देखो मैंने जैसे कोडिंग डिकोडिंग पढ़ाया, बड़े प्यार से पढ़ाया, बड़े अच्छे से पढ़ाया, ऐसे ही सारे चैप्टर्स कराते हैं। तो सी सेट में अगर आपको देखना होगा, अच्छे से करना होगा, तो आपको ये बैच ज्वाइन करना चाहिए। ओके, ये बैच हमारा, आप एप्लीकेशन पे जाएंगे तो वहाँ बैच दिख जाएगा आपको, ठीक है। तो ज्वाइन करने के लिए आप वी टी मैक्सिमम डिस्काउंट के लिए आप वी टी लाइव कोड यूज करें। जैसे ही कोड यूज करेंगे तो डिस्काउंट बहुत सारा हो जाएगा। और ये लाइव बैच है, साढ़े तीन बजे होता है। ओके, और बेहतरीन अपॉर्चुनिटी, अगर आपको प्रॉब्लम आ रही है तो आपके लिए ये बैच है, ठीक है। अभी फ़िलहाल के लिए एक होमवर्क मैं आपको दे के जा रहा हूँ, और उससे पहले और बता दूँ एक और बात, कि जैसे कोई डाउट्स वगैरह है तो टेलीग्राम, ये मेरा ईमेल आईडी है, इस पर मेल कर सकते हैं आप। फिर बाकी उसके बाद से टेलीग्राम चैनल है Vineet Tiwari मैसेज से जुड़ जाइए, यहाँ भी आप कमेंट वगैरह कर सकते हैं, फ्री है। जल्दी क्विज का सेशन स्टार्ट करने वाले हैं, पीडीएफ वगैरह भी रेगुलर इंटरवल पर डालने लगे हैं हम, सब कुछ अब रेगुलरिटी हो जाएगी, दिसंबर से और हो जाएगा। जैसे दिसंबर से सीजन आता है सी साइड का, लड़के देखते हैं हम सी साइड भी पढ़ना चाहिए जनवरी से दिसंबर से, तो अब थोड़ा सीरियस एस्पिरेंट आते हैं। ओके, फिलहाल एक मैं होमवर्क दे के जा रहा हूँ, इसको आप लोग करिएगा, आंसर इसका बताइए। दो होमवर्क दे के जा रहा हूँ, एक ये क्वेश्चन है ओके, इसका आंसर बताइएगा। यूपी पीसीएस प्री 2018 का है, इसे स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आप, इसका कमेंट बॉक्स में आंसर बताइएगा। एक ये क्वेश्चन है, इसके बाद से एक ये क्वेश्चन है, पेन का लिखा गया, मैंने ये भी टाइप करा था आपको कि ये देखो छोटा नंबर है, मतलब जोड़ के कर सकते हो, हिंट भी दे दिया। इसका भी, ये भी आपके लिए पीसीएस का ही है, ये भी आपका होमवर्क ही है, इसका भी स्क्रीनशॉट आप लोग ले लीजिए। बताना है कमेंट जरूर, जितने लोग आते हैं सबका नाम पढ़ता हूँ और कमेंट सबको करना है, ठीक है, सबको कमेंट करना है, जैसे ही खत्म होगी क्लास करना होगा। ओके, अब इसके बाद से ये भी हमारा, ये भी हमारा आप लोग के लिए जिस युग में, हाँ ये भी हमारा बताइए होमवर्क ही एक तरीके से। जैसे जी जे का इसमें जो ही है, जी जे को लिख दिया गया, क्यू क्यू यू लिख दिया गया, तो देखो इसकी नंबरिंग करके देख लो क्या लिखा गया है, ठीक है, कैसे होगा, ठीक है। ये भी आपका होमवर्क है, इसका भी पाँच क्वेश्चन मैं दे के जा रहा हूँ, इसका भी बताइएगा। और चलिए ये तो मैं बता दूँगा आपको, मध्य, ठीक मध्य में क्या पड़ता है, मक्खन जैसे आएगा। एक और होमवर्क दे के जा रहा हूँ, ये वाला बताइएगा, ठीक है जी, जो अल्फ़ाबेट इसमें है वही इसमें है पूछने वाला, तो ये भी होमवर्क है। तो छः क्वेश्चन है और सबका नाम मैं पढ़ूँगा कमेंट बॉक्स में, सबका नाम चाहिए, जो भी रेगुलर देखते हैं उनसे तो उम्मीद है कि आप इन सबका आंसर लिखोगे, ठीक है। सारे एक बार मैं हट जा रहा हूँ, स्क्रीनशॉट लेके हुए चलना, जितने मैंने आपके सामने क्वेश्चन रखे हैं सबका आपको आंसर बताना है, ठीक है। सारे हो जाएँगे आपसे, और हो सके तो ये भी कर लेना आप, इसका भी खोजिए। बाकी अगर कोई डाउट रहेगा तो मैं बता दूँगा नेक्स्ट क्लास में। अभी के लिए जय हिंद, जय भारत, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।